Hello friends, Pragya's kitchen में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी मार्केट में बहुत अच्छे आंवला आना शुरू हो चुका है और आंवला तो गुणों की खान है। आप इसे किसी भी रूप में लेंगे, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करने वाला है। बट बच्चों को खिलाने के लिए आज हम बनाने वाले हैं दो recipe तैयार करेंगे, मीठा और नमकीन। मीठे में अपन आंवले का जेम तैयार करेंगे बिना प्रिजर्वेटिव के, जिसे आप साल भर तक स्टोर कर सकते हैं और उसी से अपन आंवले का अचार बनाएँगे, उसको भी आप साल भर तक स्टोर करके रख सकते हैं। बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर ये 250 ग्राम आंवला लिया है, इसको अपने को बॉईल करना है। तो बॉईल करने के लिए मैंने एक कुकर लिया है, आप चाहें तो इसको स्टीम भी कर सकते हैं। ये मैंने सारे आंवले कुकर में डाल दिए हैं और बॉईल करने के लिए अपने को पानी चाहिए, तो मैंने हाफ ग्लास पानी डाला और अब इसको अपन गैस पे चढ़ा देते हैं। और गैस पे चढ़ा के मैंने कुकर का ढक्कन लगा दिया। हाई फ्लेम पर मैंने ये दो सीटी लिए। मेरे ये आंवले दो सीटी में अच्छे से बॉईल हो चुके हैं, जैसे अपने को अचार के लिए आंवले चाहिए। अभी मैं दिखाती हूँ, पहले अपन इसका पानी निकाल लेते हैं। इस पानी को आप बाल धोने में या फिर ऐसे भी पी सकते हैं, बहुत फ़ायदेमंद होता है ये। और आंवले की अपन गुठलियाँ निकाल लें, देख सकते हैं कलियाँ अच्छे से खुल रही, बस अपने को इतना ही बॉईल चाहिए, ज़्यादा बॉईल नहीं चाहिए। और मैंने इन कलियों को 10 मिनट के लिए ऐसे ही कॉटन कपड़े पे फैला दिया था ताकि इसका मॉइस्चर निकल जाए। देख सकते हैं इसका अच्छे से मॉइस्चर निकल चुका है। अब अपने को इसका अचार तैयार करना है। तो अचार तैयार करने के लिए यहाँ पर ना एल्युमिनियम की कढ़ाई ले, ना पीतल, ना लोहा। इससे क्या होता है, आंवला उन कढ़ाई में जाके रिएक्ट करेगा, क्योंकि आंवला कसेला होता है और काला हो जाएगा और टेस्ट भी बेकार हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर स्टील की कढ़ाई ली है और इसमें हाफ कप जितना रिफाइंड ऑयल लिया। आप इसको सरसों या मूंगफली तिल्ली किसी में भी बना सकते हैं। और तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैं इसके अंदर एक टीस्पून जितनी सौंफ और एक टीस्पून जितनी ये कलौंजी लिए। इन दोनों से अचार में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब अपने को गैस की फ्लेम ऑफ करनी है। अचार में फ्लेवर और टेस्ट अच्छा हो इसके लिए ये दो तीन पिंच मैंने हींग डाली है। अब अपन मसाला ऐड कर देते हैं। मैंने यहाँ पर ये हाफ टी स्पून जितनी हल्दी पाउडर लिया है। अब इस स्टेज पे गरम तेल में अपने को नमक डालना है। इससे क्या होगा, आपका अचार का तेल बिल्कुल भी थिक नहीं होगा और टेस्ट भी इसमें अच्छा रहेगा। तो मैंने यहाँ पर नमक वन एंड हाफ टी स्पून डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डालकर मैंने एक बार अच्छे से मिला लिया इसको। अब इसमें जो अपन ने आंवले की कलियाँ निकाल के रखी है वो डाल देते हैं। और लाल मिर्ची अभी तक अपन ने ऐड नहीं करी है, तो मैं यहाँ पर दो टेबल स्पून जितनी ये लाल मिर्च डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये मैंने तेल थोड़ा ठंडा होने के बाद ही आंवले और ये मिर्ची डाली है, ताकि अचार का कलर एक सा रहेगा, वरना अपन गरम तेल में लाल मिर्च डाल देंगे तो अचार का कलर काला हो जाएगा। ये अपना इंस्टेंट आंवले का अचार बनकर तैयार है। कुछ टिप और ट्रिक्स फॉलो करेंगे तो आपका अचार भी बहुत अच्छा बनकर तैयार होने वाला है। अगर आपको मसाला ज़्यादा पसंद है, थोड़ी सी सौंफ को आप दरदरी करें और इसमें आप ऐड कर सकते हैं। अब नेक्स्ट recipe की तरफ चलते हैं जो कि बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। ये है आंवला जैम, बहुत ही टेस्टी और एकदम मार्केट स्टाइल में तैयार करने वाले हैं। सेम प्रोसेस में अपने को आंवले बॉईल करने हैं। मैंने यहाँ पर ये 250 ग्राम आंवले लिए हैं, इनको बॉईल करना। स्टीम करने का तरीका बता देती हूँ। मैंने यहाँ पर डायरेक्ट ही पानी डाल के बॉईल करा है। आप चाहें तो कुकर के अंदर एक बर्तन में आंवले डाल के रखें और नीचे पानी डालकर आंवले स्टीम कर सकते हैं। सेम प्रोसेस है, बट अपने को जेम के लिए आंवले अच्छे बॉईल चाहिए। तो मैंने यहाँ पर ये तीन सीटी ली है मीडियम फ्लेम पे और अब इसका अपन पानी निकाल लेते हैं। ये मैंने इनका पानी निकाल लिया है और आप देख सकते हैं आंवले एकदम अच्छे बॉईल हुए हैं। एक बार मैं आपको हाथ से मैश करके दिखाती हूँ, देख सकते हैं इतने अपने को कुक चाहिए। अच्छे बॉईल होंगे तो पेस्ट भी अच्छे से तैयार होगा। और ये मैंने इसको मिक्सी में डाल के एकदम अच्छे से पेस्ट तैयार कर लिया, देख सकते हैं इतना फाइन पेस्ट चाहिए। आपके अगर आंवले में चूसे हो तो आप इस तरीके की छलनी से उनको छान कर ही लें, वरना जेम बेकार हो जाएगा। मेरे चूसे नहीं थे तो मैंने ऐसे ही ले लिया और मैंने इसको नॉन स्टिक कढ़ाई में बैटर को ले लिया है। अब इसमें मीठे के लिए मैं यहाँ पर ये साढ़े तीन सौ ग्राम चीनी ले रही हूँ। अगर आप चीनी नहीं लेना चाहते हैं तो इसकी जगह आप गुड़ भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये चीनी ली है। अब इसको लो फ्लेम पर रेगुलर चलाते हुए चीनी को अपने को मेल्ट करना है। बहुत ही इजी मेथड है ये जैम बनाने का, आप ये ज़रूर ट्राई करें। एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। और ये अपने फाइव टू सिक्स मिनट में ही चीनी मेल्ट हो चुकी और चीनी मेल्ट होते से ही देख सकते हैं बहुत ही सुंदर कलर आया। आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं। अब इसमें टेस्ट इन्हेंस करने के लिए मैं यहाँ पर वन एट टी स्पून जितनी ये दाल चीनी का पाउडर और वन फोर टी स्पून जितना ये इलायची पाउडर डाल रही हूँ। दोनों ऑप्शनल हैं, आप चाहें तो डालें वरना स्किप कर सकते हैं, बट इसमें इन दोनों का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। और बाज़ार का जैसे अपने को कलर चाहिए उसके लिए मैंने ये दो पिंच रेड फूड कलर डाला है। ये आप चाहें तो डालें वरना स्किप कर सकते हैं। बस अपन चेक कर लेते हैं इसको, जब ऊपर से गिराए तो थक्के की तरह नीचे गिरे, मतलब परफेक्टली अपना जैम इज़ रेडी।
आप इसे साल भर तक एंजॉय करें, बच्चों को पराठे के साथ दें या ब्रेड के साथ दें या ऐसे ही दें। सर्दियों में आप इसे बच्चों को देंगे तो सर्दी जुकाम बिल्कुल भी नहीं होने वाले हैं। ये मैंने इसको साफ ग्लास जार में भर के रखा है। आप इसको इस्तेमाल करें तो गीला चम्मच और गीला हाथ नहीं लगाएंगे तो इसको साल भर कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। बट ये साल भर के लिए बचेगा ही नहीं, बच्चे तो इसको छोड़ने वाले ही नहीं हैं। और आज की हमारी ये कॉम्बो recipe आपको कैसी लगी? अचार और जैम दोनों ही बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है। और ऐसी टेस्टी recipes के लिए Pragya's kitchen को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, बट बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, वरना क्या होगा, मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास नहीं पहुंचेगी। और वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और फ्रेंड्स और रिलेटिव को शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ।